आज हम लोग संचार व्यवस्था के सारे ऑब्जेक्टिव को जानेंगे। इससे दो से तीन मार्क्स में पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, इसलिए आज इसको कवर करना बहुत ज़रूरी है। चलिए कवर करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसी माध्यम में संचरण के समय सिग्नल का सामर्थ्य हानि होता है। तो जब भी सिग्नल प्रभावित होती है तो उसकी जो ऊर्जा की कुछ अवशोषण हो जाता है माध्यम के कणों द्वारा, तो इसलिए जो है वहाँ पर वो अवशोषण हो जाएगी, सामर्थ्य की हानि। तो उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो कहा जा रहा है वो है वो है कि संचार व्यवस्था के आवश्यक तत्व हैं। संचार व्यवस्था के आवश्यक तीन तत्व हैं। पहला है प्रेषित्र, दूसरा है संचार चैनल, तीसरा है अभिग्राही। इसलिए प्रेषित्र, संचार चैनल और अभिग्राही ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पर। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू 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 का आविष्कार कौन था। जैसे हम नेट में कोई भी वेबसाइट सर्च करते हैं तो डब्ल्यू डब्ल्यू शुरुआत में होता है, तो यही जो है इसका आविष्कार किसने किया था, तो उसका आविष्कार क्या था, टिम बर्नर्स ली ने। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रांजिस्टर में ट्रांजिस्टर में विद्युत चालन का कारण है। तो ट्रांजिस्टर में विद्युत चालन का दो कारण है, एक होल और दूसरा इलेक्ट्रॉन। उसके बाद चलते हैं पांचवें नंबर क्वेश्चन पर। तो पांचवा नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है, पांचवा नंबर जो क्वेश्चन कहा जा रहा है कि विद्युत परिपथ का प्रयोग करके किसी सिग्नल की बढ़ती हुई सामर्थ्य की विधि को कहते हैं, तो वो होता है प्रवर्धन। विद्युत प्रयोग करके जो किसी सिग्नल की जो सामर्थ्य को बढ़ाया जाता है उसे प्रवर्धन कहते हैं। उसके बाद चलते हैं छठे नंबर क्वेश्चन पर। तब छठा नंबर जो क्वेश्चन है कि ताप बढ़ने के साथ अर्धचालक का प्रतिरोध बढ़ता है या घटता है, तो वो घटता है। ताप बढ़ने के साथ अर्धचालक का प्रतिरोध घटता है। उसके बाद चलते हैं सातवें नंबर क्वेश्चन पर। तो सातवां नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा संचार के प्रसारण विधा का उदाहरण है, तो वो है रेडियो। संचार विधा का उदाहरण है वो रेडियो, क्योंकि रेडियो के द्वारा ही जो संचार किया जाता है। तो उसके बाद हो जाता है संचार विधा, और देखिए टेलीविज़न भी लिखा हुआ है, तो यहाँ पर जो संचार के प्रसारण विधा का उदाहरण है तो टेलीविज़न भी हो जाएगा। तो इस तरह से आप ए एंड बी दोनों ऑप्शन दे सकते हैं। उसके बाद चलते हैं आठवें नंबर क्वेश्चन पर। तो आठवां नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि वैसी युक्ति जो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं हम सौर सेल, जो कि विद्युत ऊर्जा को जो है सौर ऊर्जा को जो विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। उसके बाद चलते हैं नंबर नंबर क्वेश्चन। तो नंबर नंबर क्वेश्चन है कि मॉडम एक ऐसी युक्ति है जो संपन्न करती है, तो मॉडम संपन्न करती है मॉडलन और डी मॉडुलन को, तो इसलिए ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर मॉडुलन और डी मॉडुलन। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, टेन नंबर क्वेश्चन। तो टेन नंबर क्वेश्चन का जा रहा है कि पी प्रकार और एन प्रकार का अर्धचालक डैश उदासीन, विद्युत धनात्मक, ऋणात्मक। तो पी प्रकार और एन प्रकार का अर्धचालक उदासीन होता है विद्युत, तो इसलिए ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, अलेवन नंबर। तो अलेवन नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि वाहक तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण की प्रक्रिया का क्या नाम है? तो वो है मॉड्यूलेशन, या हिंदी में इसको मॉड्यूलन कहा जाता है। तो ये याद रखना है आपको। उसके बाद चलते हैं next question, twelve number question कि भी प्रसारण के लिए किस आवृत्ति का उपयोग किया जाता है? भी प्रसारण के लिए तो किस आवृत्ति का उपयोग किया जाता है? तो उसका परास होता है तीस किलो हर्ट्ज से तीस मेगा हर्ट्ज से, सॉरी तीस मेगा हर्ट्ज से तीन सौ मेगा हर्ट्ज, तीस मेगा हर्ट्ज से तीन सौ मेगा हर्ट्ज, ये याद रखिएगा। उसके बाद चलते हैं हम कि तेरह नंबर ऑप्शन का जरा है कि उपग्रह संचारण में विद्युत चुंबकीय तरंग का कौन सा भाग प्रयुक्त होता है? तो वो होता है सूक्ष्म तरंगें। उपग्रह संचार में सूक्ष्म तरंग का उपयोग किया जाता है। उसके बाद चलते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि रेडियो और टेलीविजन प्रसारण में सूचना संकेत का रूप होता है, तो वो होता है एनालॉग सिग्नल, एनालॉग सिग्नल, तो याद रखिएगा। उसके बाद चलते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन पर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन फैक्स का अर्थ पूछा जा रहा है, तो फैक्स का अर्थ होता है फेसी स्माइल टेलीग्राफी। फैक्स का जो अर्थ होता है वो होता है फेसी स्माइल टेलीग्राफी, यानी बी नंबर ऑप्शन। उसके बाद चलते हैं सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पर। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि टेलीविजन संचारण में आमतौर पर उपयुक्त आवृत्ति परास है, तो वो होता है तीस से तीन सौ मेगा हर्ट्ज, जो कि थोड़ी देर पहले क्वेश्चन में हमने सॉल्व किया था। उसके बाद चलते हैं seventeen number question. Seventeen number question है कि दूर तक रेडियो प्रसारण में शॉर्ट वेव बैंड का उपयोग होता है क्योंकि, तो शॉर्ट वेव बैंड का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि आयन मंडल द्वारा शॉर्ट वेव बैंड परावर्तित हो जाता है, इसीलिए उसका उपयोग किया जाता है। उसके बाद चलते हैं एटीन नंबर क्वेश्चन पर। एटीन नंबर क्वेश्चन कहा जा रहा है कि वाहक तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण की प्रक्रिया को कहते हैं, तो वो होता है मॉडुलन। वाहक तरंगों पर किसी सूचना का अध्यारोपण मॉडुलन कहलाता है। उसके बाद चलते हैं nine number question, nineteen number question. तो नाइनटीन नंबर जो क्वेश्चन कहा जा रहा है वह है कि आयाम मॉड्यूलेशन, आयाम मॉड्यूलेशन के मॉड्यूलेशन सूचकांक होते हैं, तो वो होते हैं जीरो से एक के बीच होता है। आयाम मॉड्यूलेशन का मॉड्यूलेशन सूचकांक जीरो से एक के बीच होता है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो कहा जा रहा है कि नियत आयाम का रेडियो तरंग निम्न में से कितन किससे उत्पादित होता है, तो वो होता है दोलित्र से। नियत आयाम का रेडियो तरंग दोलित्र से उत्पन्न किया जाता है। तो ये बीस क्वेश्चन जो आपको याद रखना, इससे कम से कम दो से तीन लड़ ही जाएंगे, तो ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है याद रखना।